नमस्कार दोस्तों, Bajrang news point YouTube channel में आपका स्वागत है। मौसम विभाग की जानकारी सबसे पहले प्राप्त करने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। आपका अपना चैनल है जहां पे आपको मौसम की सही और सटीक जानकारी हमेशा सबसे पहले दी जाती है। भारतीय मौसम विभाग ने 24 से 27 मई के बीच देश के कई राज्यों में आंधी तूफान बारिश को लेकर हाई अलर्ट जारी किया है। कौन-कौन से राज्यों में चक्रवाती तूफान का असर पड़ेगा, कहां-कहां पर गर्मी और इसके साथ ही बारिश की चेतावनी है, तमाम राज्यों के मौसम की सही और सटीक जानकारी हम आपको इस वीडियो के अंदर देने वाले हैं। तो यह आपका अपना चैनल है, आप इसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाएं। मौसम विभाग की तरफ से अभी-अभी हाई अलर्ट जारी किया गया है। देश के कई राज्यों में पड़ेगा चक्रवाती तूफान का असर। चक्रवाती तूफान रेमल को लेकर मौसम विभाग ने चेतावनी जारी की है। उत्तर भारत में पड़ रही भीषण गर्मी के बीच बंगाल की खाड़ी में कम दबाव का क्षेत्र बना है, जिससे 25 मई को चक्रवाती तूफान आने की चेतावनी है। यह पश्चिम बंगाल में 26 मई और बांग्लादेश में गंभीर चक्रवाती तूफान का रूप लेते हुए पहुंचेगा। इस दौरान तेज हवाएं और मूसलाधार बारिश होने का अलर्ट जारी किया गया है। वहीं उत्तर पश्चिमी भारत, मध्य प्रदेश, गुजरात में अगले पाँच दिनों के दौरान हीट वेव चलने की आशंका जताई गई है। दक्षिण भारत में 24 और 25 मई तक भारी से बहुत भारी बारिश होगी। वहीं केरल में 24 मई को तेज बारिश की चेतावनी भारतीय मौसम विभाग की तरफ से जाहिर की जा रही है। मौसम विभाग की माने तो आने वाले 24 से 48 घंटे के दौरान मौसम में बड़ा परिवर्तन आएगा। पश्चिमी राजस्थान, पूर्वी राजस्थान, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर डिवीजन, हरियाणा, पश्चिमी मध्य प्रदेश, गुजरात, मध्य महाराष्ट्र, दिल्ली, उत्तर प्रदेश आदि राज्यों में हीट वेव चलेगी। राजस्थान के बाड़मेर में बीते दिन सबसे ज़्यादा तापमान 48 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा रिकॉर्ड किया गया। केरल, तमिलनाडु, अंडमान निकोबार द्वीप समूह, बिहार, पश्चिम बंगाल, साउथ इंटीरियर कर्नाटक के इलाकों में तेज बारिश की चेतावनी है। मौसम विभाग ने आने वाले दिनों के लिए कई राज्यों में बारिश की चेतावनी जारी की है। केरल, माहे, लक्षद्वीप, इंटीरियर कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, उत्तरी आंतरिक कर्नाटक, तमिलनाडु, पाडुचेरी, कराईकल में अगले पाँच दिनों के दौरान हल्की से मध्यम बारिश, आंधी तूफान की चेतावनी जारी की गई है। इसके अलावा अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में अगले सात दिनों के दौरान बहुत भारी बारिश होने की चेतावनी है। वहीं कोंकण, गोवा, मध्य महाराष्ट्र में 24 से 25 मई, मराठवाड़ा में 24 मई, विदर्भ में 24 मई को बारिश होगी। मौसम विभाग के अनुसार ओडिशा, बिहार, गंगीय पश्चिम बंगाल, झारखंड में अगले सात दिनों तक कई इलाकों में हल्की बारिश की चेतावनी है। वहीं पूर्वोत्तर भारत की बात करें तो अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम और त्रिपुरा में भी सात दिनों का अलर्ट जारी किया जाएगा। कल निम्न दबाव का क्षेत्र दक्षिण पश्चिमी और उससे सटे पश्चिमी मध्य बंगाल की खाड़ी के ऊपर बनेगा। मौसम विभाग के मुताबिक चक्रवाती तूफान का कई राज्यों पर असर पड़ेगा। पश्चिमी बंगाल के तटीय इलाकों, उत्तरी ओडिशा के कई जिलों में तक चक्रवाती तूफान की वजह से तेज आंधी और बारिश आएगी।
ओडिशा के कई जिलों में 26 और 27 मई को भारी बारिश होने वाली है। इसके अलावा तेज हवाएँ चलने का भी अनुमान है। वहीं मिजोरम, त्रिपुरा, साउथ मणिपुर में 26 और 27 मई को हल्की से मध्यम और कहीं कहीं पर तेज बारिश की चेतावनी भारतीय मौसम विभाग ने जताई है। मौसम विभाग की माने तो कई इलाकों में तेज आंधी तूफान के साथ बारिश का जो सिलसिला है वह जारी रह सकता है। 120 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से यह तूफान आगे बढ़ेगा, जिसको देखते हुए चेतावनी दी गई है। मौसम विभाग ने रेमल चक्रवात बंगाल की खाड़ी से बनने के बाद रविवार को बांग्लादेश और उससे सटे पश्चिमी बंगाल के तट से टकरा सकता है। 26 मई की आधी रात तक यह चक्रवात सागर द्वीप और खेपुपाड़ा के बीच से होकर निकल सकता है। चक्रवात के तट से टकराने के दौरान 100 से 120 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएँ चलने का अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग का कहना है कि चक्रवात उत्तर पूर्व की ओर आगे बढ़ सकता है। 25 मई की रात से ही चक्रवात भयंकर रूप लेने लगेगा। इसके बाद यह उत्तरी तट की ओर आगे बढ़ेगा। मौसम विभाग के अधिकारियों ने बताया कि तापमान 30 से 31 डिग्री के बीच में है। ऐसे में चक्रवात के गंभीर होने की आशंका है। हालाँकि दूसरी तरफ मानसूनी हवाएँ भी चलने लगी हैं। उन्होंने कहा कि समुद्र सतह पर दो तरह की हवाओं के प्रभाव होने की वजह से अभी स्पष्ट रूप से चक्रवात की दिशा के बारे में नहीं बताया जा सकता। 24 मई को बंगाल की खाड़ी में हवाओं की रफ्तार 70 से 80 किलोमीटर प्रति घंटा तक चल रही है। 25 मई की सुबह तक यह स्पीड 80 से 90 किलोमीटर तक हो जाएगी और इसके बाद बढ़ते बढ़ते हवा की रफ्तार 100 किलोमीटर प्रति घंटे तक जाने की आशंका है। 25 मई की शाम तक ओडिशा और पश्चिमी बंगाल के तटों पर भी हवा की रफ्तार 60 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार जो है हो सकती है। मौसम विभाग की माने तो 25 मई से ही समुद्र में ऊँची लहरें उठने की आशंका है। मौसम विभाग के अनुसार 25 मई की सुबह से ही मध्य बंगाल की खाड़ी में लहरों की ऊंचाई 6 से 9 मीटर तक हो सकती है। इसके बाद 25 मई की शाम से लेकर 27 मई की सुबह तक 9 से 14 मीटर की ऊँची लहरें उठ सकती है। मौसम विभाग ने कहा कि चक्रवात के समय और दिशा में परिवर्तन की गुंजाइश बनी हुई है। हो सकता है कि चक्रवात म्यांमार बांग्लादेश सीमा की ओर बढ़ जाए। हालाँकि अभी यह कहा जा सकता है कि यह सिस्टम खतरनाक स्तर पर पश्चिमी बंगाल और ओडिशा के करीब है। बता दें कि इस चक्रवात का नाम ओमान ने रेमल रखा है। चक्रवात की वजह से देश के कई राज्यों में भारी तबाही मच सकती है। इसी बीच देश के कई राज्यों में भयंकर गर्मी को लेकर भी मौसम विभाग ने अलर्ट जारी कर दिया है। देश के कई राज्यों का जो तापमान है वह 48 से 50 डिग्री सेल्सियस के बीच पहुँच गया है। देश के कई हिस्सों में इन दिनों जबरदस्त गर्मी पड़ रही है। राजस्थान में अधिकतम तापमान 50 डिग्री सेल्सियस पार कर गया। यह देश में सर्वाधिक रहा। मौसम विभाग ने अगले तीन से चार दिन में और अधिक गर्मी की चेतावनी दी है। राजस्थान में भीषण गर्मी की वजह से पिछले दो दिनों में आठ लोगों की मौत हो चुकी है, जबकि ओडिशा एवं दक्षिण भारत के राज्यों में भारी बारिश की वजह से सात लोगों की मौत हो चुकी है। मौसम विभाग ने आगे भी चेतावनी जारी की है, तो ऐसे में हमें सावधानी और सुरक्षित रहना होगा। मौसम विभाग ने अगले तीन से चार दिन में और अधिक गर्मी की चेतावनी दी है। विभाग ने राजस्थान, पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली और पश्चिमी यूपी को लेकर अलर्ट भी जारी किया है। तेज गर्मी और लू के चलते लोगों को काफ़ी परेशानी हो सकती है। मौसम विभाग ने विभाग चंडीगढ़ ने दिन के साथ साथ अब रात में लू चलने को लेकर चेतावनी दी है। मौसम विभाग ने अभी अगले तीन से चार दिन में और अधिक गर्मी की चेतावनी दी है। मौसम विभाग की माने तो तापमान जो है 48 डिग्री के आसपास ही बना रहेगा और भीषण गर्मी का जो ये दौर है वो अभी लगातार चलता रहेगा, जिसको देखते हुए अलर्ट जारी किया गया है। भारतीय मौसम विभाग की माने तो राजस्थान, पंजाब, हरियाणा, दिल्ली में तापमान अड़तालीस डिग्री प्लस रह सकता है, जबकि देश के अन्य कई राज्यों में तापमान जो है 40 से 45 डिग्री के बीच में बने रहने की आशंका है। देश के कई राज्यों में इन दिनों भीषण गर्मी है। कई राज्यों में तापमान सैंतालीस से 48 डिग्री पार पहुंचा है। इस बीच भारतीय मौसम विभाग ने 24 मई से 26 मई तक कई राज्यों में लू चलने की चेतावनी दी है। कई राज्यों के अंदर नौ तपा जो है उसका असर पड़ेगा। नौ तपा के अंदर भीषण गर्मी पड़ती है। दिन और रात का तापमान भी लगातार बढ़ जाता है। आईएमडी के अनुसार 24 से 26 मई के बीच पश्चिमी राजस्थान के अधिकांश हिस्सों, पंजाब के कुछ हिस्सों, हरियाणा, चंडीगढ़, पूर्वी राजस्थान, पश्चिमी मध्य प्रदेश और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के अलग अलग हिस्सों में लू चलने की चेतावनी है। मौसम विभाग ने इसके अलावा मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और गुजरात के लिए ऑरेंज अलर्ट भी जारी किया है। कल दर्ज किए गए वास्तविक तापमान को ध्यान में रखते हुए, जिसमें राजस्थान के बाड़मेर, मध्य प्रदेश के गुना और हरियाणा के सिरसा में अधिकतम तापमान 48 डिग्री सेल्सियस शामिल था। आईएमडी की मौसम रिपोर्ट के अनुसार 26 मई तक हिमाचल प्रदेश, जम्मू संभाग, गुजरात और मध्य प्रदेश में हीट वेव की स्थिति का अनुमान है। वहीं उत्तर प्रदेश में 24 से 26 मई तक और महाराष्ट्र में 25 मई तक लू चलने की चेतावनी भारतीय मौसम विभाग ने जताई है। तो देश के कई राज्यों में लगातार भीषण गर्मी का जो कहर है वो जारी है, जिसको देखते हुए भारतीय मौसम विभाग ने चेतावनी जारी की है और लोगों को सावधान रहने की जो सलाह है वो मौसम विभाग की तरफ से जारी की जा रही है। तो आप कौन से राज्य से हैं और आपके राज्य का मौसम कैसा रहा, आप कमेंट करके बताइएगा। अपडेट आप तक हम पहुंचाते रहेंगे। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी आप जरूर कर दें।